जब से इसराइल ने हमास के हमलों का जवाद देने के लिए गाजा में उप्रेशन शुडू किया है तब से इसराइली पीम बेंजामिन नेतन्याहू विवादों में घिरते चले जा रहे हैं हमास कुजड से उखाड फेकने के लक्ष को अब तक नहीं मिली कोई खास सफलता से उनकी खीश तो सब के सामने है ही हमास के कबजे में क्याद अभी भी कई निर्दोश इसराइली बंदकों की रिहाई को लेकर भी नेतन्याहू अपनी सरकार और जनता के निशाने पर है इस बीच गाजा में इसराइली बलों की ओर से की जा रही बरबरता और मानुविय कुरूरता को अबंतर राश्च्वे बिरादरी में नरसंगहार कहा जाने लगा है इसराइल और हमास की जंग का अखाड़ा बन चुका गाजा करीब करीब तबाह हो गया है वहाँ अब लोगों की आबादी नहीं बलकि टूटी फूटी इमारतें, जमी दोज घर और उनके मलबे ही दिखाई दे रहे जो ये बताने के लिए काफी है कि जिस मकसद से इसराइली सिना ने पलटवार शुरू किया था, उसमें उसने काम्याबी की बज़ाए मनहूसियत फैला दी है इसराइली बलो के खतरनाक ओप्रेशन ने गाजा के अस्तुत्व पर ही सवालिया निशान खड़े कर दिये हैं यही वज़ा है कि अब इसराइल के टॉप लीडर्स निशाने पर हैं, खबर आई है कि नितन्याहूब अपने ही घर में घिर चुके हैं हिब्रु न्यूस की एक रिपोर्ट के माने तो IDF चीफ आफ स्टाफ हर्जी हलेवी ने इसराइली पीम बिंजमिन नितन्याहूँ को युद के बाद गाजा पर शाशन कौन करेगा, इसका एलान करने में विफल रहने के लिए फटकार लगाई वहीं इसराइल के चैनल 13 ने हलेवी के हवाले से बताया कि अब हम उत्तरी गाजा के सहर जवालिया में एक बार फिर से काम कर रहे हैं जब तक गाजा में एक निकाय बनाने की कोई राजनेक प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है, जो हमास नहीं है इसराइल तब तक अपने अभियान जारी रखेगा जब तक हमास के बुनियादी धाचे को खत्मना कर दे जो एक तरह से कभी न खत्म होने वाले काम की तरह है IDF के वरिष्ट अधिकारी ने भी गाजा को लेकर इसराइली सरकार से फैसला लेने और रणनीती बनाने की अपील की है इसके अलावा नेतन्याहू सरकार के इस अदस्यों ने कथे तोर पर नेतन्याहू को चिताबनी दी कि पिछले कुछ हफतों में इसराइल के निर्णे लेने की कमी ने सिर्फ जान जोखी में डाली है इस्राइल के चैनल 12 ने दावा किया कि नितन्याहू ने स्ट्रेटिजिक प्लैनिंग को लेकर शीन बेट प्रमुक रोनेन बार के साथ जगड़ा किया था हाला कि बाद में उन्होंने इसका खंडन भी कर दिया बता दे कि नितन्याहू और उनकी सरकार को युद्ध के बाद गाजा के प्रबंदन के लिए एक योजना बनाने से इंकार करने पर लंबे समय से हलोषना का सामना करना पड़ा है बताय जा रहा है कि नितन्याहू प्रदानमंत्रीपद गवाने के डर के चलते कैबिनेट में ठोस चर्चा करने से इंकार कर रहे हैं नितन्याहू ने युद्ध के बाद की योजना में फिलिस्तीनी प्रादीकरण को शामिल करने के प्रयासों को खारिच कर दिया इसके पीछे की वज़ए बताई कि हमास के तरफ फिलिस्तीन प्रादीकरण भी इसरायल के अस्तित्व को स्विकार करने से इंकार करता है गौर तलब है कि अमेरीकी राश्रपती जो बादन भी इस बात को दोहरा चुके हैं कि इसरायल को गाजा में शाषन कौन करेगा पर काम करना चाहिए ऐसे में आने वाले दिनों में ये देखना काफी एहम रहेगा कि गाजा कुलेकर इसरायली पीम का स्टेंड क्या रहता है क्या दबाव के चलते वे कोई कदम उठाते हैं या फिर वेट एंड वाच की मुद्रा में रहकर इसे भविश्य के लिए छोड़ देते हैं